दुनिया के मजदूरों एक हो तुमारे पास खोने के लिए जंजीरों के सिवाह कुछ भी नहीं आपके लिए एक वाक्य होगा किसी के लिए एक नारा, एक आवान लेकिन मेरे नजदीक सबसे जरूरी और सबसे खुबसूरत कवीता जी हाँ, नमस्कार, सलाम नियूस्क्रिक के इस खास कारेकरम में आपका स्वागत है मैं हूँ मुकल सरल और मैं हूँ सत्यम इस कारेकरम की शुरूरात हम मई दिवस यानि मजदूर दिवस से कर रहे हैं और इसका नाम है सारे सुखन हमारे सुखन यानी बात यानी बातचीत यानी कथन, कविता, बोल जो भी है सब हमारा और आपका ही तो है ये नाम भारतिय उक महदीब का अजीम शायर फैज अमत फैज की किताब से लिया गया है वही फैज जो बीसवी सदी में चले गए, लेकिन आज 21 सदी में भी हमारी सरकारे उनसे डरती हैं और फैज से ही क्या, वे तो इत्बाल की बच्चों की दुआसे भी डरती हैं, डरती हैं फिराक से, डरती हैं मुक्तिबोस से डरती हैं इन सब के कलाम से, इन सब की जबान से, इन सब के सुखन से फाइज पुर्जोर आवाज में कहते थे, हम मेहनत कश जगवालों से, जब अपना हिस्सा मांगेंगे एक खेत नहीं, एक देश नहीं, हम सारी दुनिया मांगेंगे यहां परवत परवत हीरे हैं, यहां सागर सागर मोती हैं, यह सारा माल हमारा है, हम सारा खजाना मांगेंगे वो सेट व्यापारी रजवाडे, दस लाग तो हम हैं दस करोड, यह बात फैज ने उस समय पाकिस्तान के लिए कही थी हलाकि उस समय उसकी आबादी 10 करोड के आसपास होगी, इस समय उसकी आबादी करीब 22 करोड होगी, हमारी आबादी तो 130 करोड है और पूरे भारते महादी प्या दक्षणी इश्या की बात की जाए, तो आबादी करीब पौने 2 करोड से ज्यादे होगी खेर फैज सर्मायदारों और महनत कशों की बात कर रहे हैं वो सेट व्यापारी रजवाडे दस लाग तो हम हैं दस करोड ये कब तक अमरीका से जीने का सहरा मांगेंगे जो खून बहे जो बागुजडे जो गीत दिलों में कतल हुए हर खत्रे का हर गुचे का हर गीत का बदला मांगेंगे जब सब सीधा हो जाएगा जब सब जगडे मिट जाएंगे हम महनत से उप जाएंगे बस बाट बराबर खाएंगे बिलकुल फैस की तरह यही तो कह रहे थे हमारे किसान जो तेरा महिने दिल्ली के दर्वाजे पर बैठे रहे जीत कर गए जन्विरोधी कानून रद करा कर गए लेकिन जीत अभी अधूरी है लडाई अभी बाकी है इस लडाई में किसान, मजदूर, नौजवान सभी शामिल हो रहे है बिल्कुल वही हालाद जैसे 1886 में अमेरिका के शिकागों में थे जब काम के गंटे बांधने के लिए आंदूलन हो रहा था जब मजदूरू ने कहा था कि आड़ गंटे काम के, आड़ गंटे आराम के, आड़ गंटे मननजल के इसी मांग के लिए एक माई को मजदूरू ने अपनी शहदत दी और तब से पूरी दुनिया में एक माई को श्रमिक दिवस मनाया जाता है आज उससे भी बुरे हालात है चवाले श्रम कानूनों को चार श्रम कोड में बदल दिया गया है कामगारों पर और अंकुष है पूंजी पतियों, सर्माएदारों को और छूट है क्रशी कानून, श्रम कानून इस सब के विरोध में किसान मजदूर साथ आए है रेल, एरलाइंस, बैंक, एलाइसी, निजिकरन के नाम पर सब बिक रहा है या बिकने के कागार पर है देश व्यापी हर्ताल हो रही है लेकिन सरकार की जन विरोधी नीतियां जा रही है आर्थिक सुधारों के नाम पर, उदारवाद के नाम पर ये कैसा उदारवाद, या न वो उदारवाद है जो सिर्फ पूंजी पतियों के लिए उदार है ऐसा उदार जिसमें करोड़ों रुपे लेकर बड़े-बड़े उद्योपति विदेश भाग जाते हैं और एक किसान को 31 पैसे बकाया होने पर बैंक, NOC नहीं देता ये ऐसा पूंजी वाद है ये ऐसा उदारवाद है जिसने पूरी दुनिया को संकट में डाल दिया है इसकी आँच, इसकी लपट, भारत और हमारे आसपास के तमाम देश जहल रहे हैं श्री लंका का आपको पता ही है और नेपाल में भी ये संकट कम नहीं है हमें थोड़ी राहत इसलिए है कि हमारा देश बड़ा है, एकोनॉमी बड़ी है मगर संकट यहां पर भी कम नहीं है आपने CMIE की ताजा रिपोर्ट पड़ी होगी CMIE की रिपोर्ट कहती है उसके आँखनों के मताबिख भारत की काम करने लायक 90 करोड आबादी में नौकरी की तलाश में केवल 36 करोड लोग है तकरीबन 54 करोड आबादी रोजगार की दुनिया से बाहर है CMIE के अनुसार पहले जो लोग रोजगार बजार से बाहर थे उनमें पिछले 5 साल में 6 करोड निराश बेरोजगार और जुड़ गए जिनोंने रोजगार की तलाश भी बंद कर दी क्योंकि रोजगार की उनकी उमीद खत्म हो गई उधर 4 करोड के आसपास वे बेरोजगार हैं जो रोजगार की तलाश में दरदर भटक रहें यानि कम से कम 10 करोड लोग जिन में से अधिकान शीवा हैं सड़क पर हैं तमाम जानकार कहते हैं कि यही वह तपका है जिसे सामप्रदाइक्ता और कट्रता की घुट्टी दे कर उनमादी हिंसक अभ्यानों में शामिल किया जा रहा है वेग्यानिक समाजबाद के प्रणेता सामयबाद के सिध्धान्तकार कार्ल मार्क्स ने किस जमाने में ये बात कह दी थी जो हालात हम आज देख रहे हैं उन्नीसवी सदी में मार्क्स ने कहा था इतनी चमक दमक के बावजूद तुम्हारे दिन तुम्हारे जीवन को सजीव बना देने के इतने सवालों के बावजूद तुम इतने अकेले क्यों हो मेरे दोस्त जिस नौजवान को कविताएं लिखने और बहसों में शामिल रहना था फुआश सडकों से एक सवाल पूछता फिर रहा है महाशय आपके पास मेरे लिए कोई काम है वो नव्यूवती जिसके हक में जिन्दगी की सारी खुश्यां होने थी इतनी सहमी सहमी सी इतनी नराज क्यों है संगीत कारों ने क्यों खो दिया है अपना गान अदम ये रोश्णी के बागी विचार भी जब अंधेरे बादलों से अच्छादित है जवाब मेरे दोस्त हवाओं में तैर रहे हैं समालो अपने भीतर जैसे हर किसी को रोज का खाना चाहिए नारी को चाहिए अपना अधिकार कलाकार को चाहिए रंग और अपनी तूलिका उसी तरह हमारे समय के संकट को चाहिए एक विचार धारा और एक आहवान अन्थीन संघर्षो अनंत उत्ते जनाओं सपनों में बंधे मत ढ़लो यथा इस्तिती के अनुसार मोलो दुनिया को अपनी ओर समालो अपने भीतर समस्त ग्यान घुटनों के बल मत रेंगो उठो गीत कला और सच्चाईयों की तमांग गहराईयों की था लो वाम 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 दिशा समय साम्यवादी प्रष्ट भूमी का विरोध अन्दकार लेन व्यक्ती क्वाइस पष्ट हर्दे भार आज हीन हीन भाव हीन भाव मध्धवर का समाज दीन किंतु उधर पत्प्रदर्शिका मशाल कमकर की मुठ्थी में किंतु उधर आगे आगे जलती चलती है लाल लाल वज्र कठिन कमकर की मुठी में पथ तदर्शिका मशाल भारत का भूत वर्तमान और भविश्य का वितान लिए काल मान विग्ज माक्स मान में तुला हुआ वाम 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 दिशा समय साम्यवादी अंग अंग एकनिष्ट ध्ये धीर सेनानी वीर्युवक अती बलिष्ट वाम पंतगामी वह समय साम्यवादी लोकतंत्र पूत वह दूत मौन कर्मनिष्ट जनता का एकता समन्वे वह मुक्ति का धनन्जे वह चिर्विजई व्यमे वह ध्ये धीर सेनानी अविराम वाम पक्षवादी है समय सामयवादी यह कहा था कवियों के कवी शमशेर बहद्दूर सिंग ने मई दिवस की बात हो और लेनिन ना है आद आएं ऐसा कवी हो सकता है लेनिन की कविता है पैरों से रौन्दे गए आजादी के फूल आज नश्ट हो गए हैं अंधेरी की दुनिया के स्वामी रौशनी की दुनिया का खौफ दे खुश है मगर उस फूल के फल ने पनाह ली है जन्म देने वाली मिट्टी में मा के पेट में आँखों से ओजल गहरे रहस्य में विचित्र उसकर्ण ने अपने को जिला रखा है मिट्टी उसे ताकत देगी मिट्टी उसे गर्मी देगी उगेगा वो एक नए जन्म में एक नई आजादी के बीच वो लाएगा फार डालेगा बर्फ की चादर वो विशाल रिक्ष अपने लाल पत्तों को फैला कर वो उठेगा दुनिया को रोशन करेगा सारी दुनिया को जन्ता को अपनी चाह में एकठा करेगा और अब इस मईध द्वश पर इस विशेश कारिकरम सारे सुखन हमारे कांत भी काल माक्स के एक कविता से करते हैं माक्स कहते हैं कि असली इनसान की तरह जियेंगे असली इनसान की तरह जीएंगे कठिनाईयों से रीता जीवन मेरे लिए नहीं नहीं मेरे तूफानी मन को ये स्विकार नहीं मुझे तो चाहिए एक महान उचा लक्ष और उसके लिए उम्र भर संघर्षों का तूट क्रम ओ कला तू खोल मानवता की धरोहर अपने अमूल ये कोशों के द्वार मेरे लिए खोल अपने प्रग्या और सम्वेगों के आलिंगन में अखिल विश्व को बांध लूँगा मैं आओ हम बिहर की सुदूर यात्रा पर चलें आओ क्योंकि छिचला, निरूदेश्य और लक्ष हीन जीवन हमें स्विकार नहीं हम उम्ते कलम घिस्ते हुए उत्पीड़न और लाचारी में नहीं जिएंगे हम आकांशा, आक्रोश, आवेग और अभिमान में जिएंगे धन्यवाद फिर मिलेंगे शुक्रिया